सत्रह अप्रैल की ईश्वर आपका स्वागत है। परमात्मा के महावाक्य हैं आज वरदान में। सदा एक बाप के स्नेह में समाई हुई सहयोगी सो सहज योगी आत्मा भव। सहयोगी से ही हम सहज योगी बनते हैं। जिन बच्चों का बाप से अति स्नेह है, किसी का किसी साथ में प्यार होता है तो वह स्नेही आत्मा सदा बाप के श्रेष्ठ कार्य में सहयोगी होगी। जैसे कि एक हस्बैंड का वाइफ के साथ में, वाइफ का हस्बैंड के साथ में, कोई भी रिलेटिव का किसी के साथ में बहुत प्यार होता है तो उसको सहयोग करते हैं। किसी भी कार्य में अगर वो बिज़ी हो जाएं कि मुझे थोड़ी सी हेल्प चाहिए इस कार्य में, तो हम उनको इतना प्यार करते हैं कि हम उनके सहयोगी बन जाते हैं किसी भी रिलेशनशिप में। उसी तरीके से परमात्मा कहते हैं वह स्नेही आत्मा सदा बाप के श्रेष्ठ कार्य में सहयोगी होगी। मतलब आप सेवा करेंगे, आप और आत्माओं को बाबा से जोड़ेंगे और आत्माओं के दुखों को मिटाएंगे। और जो जितना सहयोगी उतना सहज योगी बन जाता है। अगर आप अपने बड़ों के कार्य में सहयोगी बनते हैं तो फिर वो जो बड़े होते हैं वो आपको भी उतना ही याद करते हैं। तो परमात्मा भी हमें उतना याद करते हैं। अगर हम उनके कार्य में सहयोगी बनते हैं तो हम सहज योगी बन जाते हैं। मतलब फिर हमें परमात्मा को याद करना भी मुश्किल नहीं रहता। फिर बाप के स्नेह में समाई हुई सहज योगी आत्मा कभी माया की सहयोगी नहीं हो सकती। जो परमात्मा के स्नेह में रहेंगे ऑब्वियसली वो नेगेटिव या गलत मार्ग पर वो राइट हैंडेड की जगह लेफ्ट हैंड नहीं बन जाएंगे। लेफ्ट हैंड मतलब कि बुरे कार्य करना शुरू, लेफ्ट हैंड मतलब कि द्वापर कलयुग, राइट हैंड हो गया सतयुग त्रेता। अगर आप स्वास्तिक और सृष्टि चक्र को याद करें, उनके हर संकल्प में बाबा और सेवा रहती, इसलिए नींद भी करेंगे तो उसमें बड़ा आराम मिलेगा। बाबा और सेवा, शांति और शक्ति मिलेगी, दोनों चीज़ मिलेगी, क्योंकि हम हल्के संकल्प, अच्छे संकल्प, अच्छे कार्य के संकल्प, पवित्र संकल्प करते हुए सोएंगे। नींद नींद नहीं होगी जैसे कमाई करके खुशी में लेटे हैं। कोई अगर सेठ जी कमाई करके सोते हैं तो बड़े खुशी खुशी होकर सोते हैं। हम भी अगर सोचते हैं कि हमें परमात्मा की सेवा करनी है, परमात्मा की याद में रहना है और परमात्मा से बातें करते करते सो जाएंगे तो कैसे रहेंगे? सेठ जी जैसे। इतना परिवर्तन हो जाता है। omshanti.